और बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर से एक पत्रकार ने पूछा कि आप में और छोटू राम में क्या फ़र्क है, तो बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने कहा कि वो उम्र में बड़े हैं, दूसरा वो हुक्का पीते हैं, मैं हुक्का नहीं पीता हूँ। छोटू राम से एक पत्रकार ने पूछा कि आप में और डॉक्टर अंबेडकर में क्या फ़र्क है, तो बाबा छोटू राम सर ने कहा था कि डॉक्टर अंबेडकर विद्वता में बड़े हैं और मैं उम्र में बड़ा हूँ। वो मित्रता जो डॉक्टर अंबेडकर और छोटू राम के अंदर थी, क्या आज जाट समाज और अम्बेडकरवादियों के बीच में बची है, या जो जाट अम्बेडकरवादी है वो अंबेडकर को किस नज़र से देखते हैं? मेरे साथ कुछ हरियाणा से आए हुए जाट नवयुवक हैं, इनसे पूछ लेते हैं कि ये अंबेडकर को किस नज़र से देखते हो। बताइए।
देखिए सर, बाबा साहब अंबेडकर साहब और छोटू राम जी परम मित्र थे और उन्हीं की राह पे अम्बेडकरवादी और जाट आज भी चल ही रहे हैं और जो उनकी मित्रता थी उसी राह पे चल रहे हैं वर्तमान में। और यही है, बाबा साहब ने दलित पीड़ित शोषित वर्ग का ध्यान रखा, छोटू राम साहब ने भी दलित पीड़ित कम किसान कमेरे वर्ग का ध्यान रखा और उनके मन में हमेशा यही रहता था कि दलित पीड़ित शोषित और किसान वर्ग किस प्रकार से उन्नति करे और किस प्रकार से वो आगे बढ़े। वर्तमान में तो अब जो राजनीति है उसका तो ये अलग ही स्तर की हो रही है।
क्या कारण है कि जाट भी हिंदू हो गया, जयंत भाग गया, आ, कमर पे लाठियां पड़ी, जाट बेटियां बैठी रही, खदेड़ दिया गया, उसके बाद में आ, राकेश टिकैत रोए और आज फिर भगवाकरण हो गया।
ये तो सर देखिए, ये जो सरकार है, सरकार की गलत नीतियों की वजह से किसान सड़कों पे बैठे हैं। जाट जो बेटियां थी, पहलवान बेटियां, वो देश की बेटियां थी, वो भी सड़क पे रोई बैठी थी। फिर भी सरकार के ने तो कोई कान सुनवाई वो उन्होंने नहीं की, इस वजह से। पर मैं यही कहना चाहता हूँ मीडिया के माध्यम से, किसान और पहलवान बेटियों को सरकार को इनकी तरफ ध्यान देना चाहिए और इनकी बात सुननी चाहिए।
नहीं कि सरकार तो सुनेगी नहीं, सरकार तो दूसरे लोगों की है, लेकिन मेरा सवाल वही बना है कि जो जाट कमेरा वर्ग कमेरा जातियां कभी अम्बेडकरवादी हुआ करती थी, फूलेवादी हुआ करती थी, छोटू रामवादी हुआ करती थी, वो हिंदूवादी कैसे हो गई?
नहीं देखिए, ये तो हिंदूवादी तो जो मूल जो जाट और अम्बेडकरवादी हैं वो तो पहले की तरह ही है, कुछ का अप, वो अपवाद है, उनका कह नहीं सकते। बाकी मूल जाट और जो एससी के हैं वो अम्बेडकरवादी, वो आज भी उनकी मित्रता गांवों में आप जाके देख सकते हो, उसी प्रकार है।
आप करो उसी प्रकार है। अब राजनीतिक रूप से अगर देखें तो जिस प्रकार से जयंत ने पलटी मारी है, जयंत चौधरी जो वो बीजेपी का हिस्सा हो गए, जबकि बीजेपी की सरकार में उन पर लाठी, उन्हीं पर खुद पर लाठियां भाजी गई हैं,
देखिए वो तो उनका व्यक्तिगत है, उस पर मैं तो टिप्पणी करना उचित नहीं समझूंगा।
गलत तो है कहीं ना कहीं।
वो तो उनका व्यक्तिगत है, उस पर अपन, अपन क्या कर सकते हैं, वो तो उनका खुद का स्टैंड है, वो जो चाहे जिधर जा सकते हैं, वो स्वतंत्र है।
क्या संदेशा देना चाहोगे इस दौर में, जिस दौर में उन कमेरा जातियों का, ओबीसी जाति खास तौर से, जिसको डॉक्टर अंबेडकर ने आर्टिकल 340 लिखा, सबसे पहले डॉक्टर अंबेडकर ने इस्तीफा कर दिया कानून मंत्री से, तो उसमें यही कहा कि आपने पिछड़ों की हक की बात नहीं की है। तो आप क्या कहोगे ऐसे में कि डॉक्टर अंबेडकर को किस नज़र से देखना चाहिए पिछड़ों को?
देखिए वो महान व्यक्तित्व के धनी थे। और मैं तो जो वर्तमान में राजनीति कर रहे हैं उन लोगों को यही कहना चाहूँगा कि आप भी किसान, गरीब, दलित, शोषित सबको ही हक की बात करें और सबको ध्यान में रखकर चलें। धन्यवाद।
तो ये क्या नाम नाम नहीं बताया
मेरा हनुमान जाट, मैं बीकानेर राजस्थान से।
अच्छा हनुमान जाट बीकानेर राजस्थान से हैं, राजस्थानी जाट है। आप भी थोड़ा सा आगे को अपना परिचय तो दो कम से कम। कहाँ से आए?
मैं अनिल कुमार डूडी राजस्थान से ही हूँ।
आप भी जाट हैं?
हाँ जाट।
अच्छा डूडी कौन होते हैं ये?
डूडी गोत्र होती है जाटों की।
डूडी हमने पहली बार सुना है, बहुत सारे पश्चिमी उत्तर प्रदेश हरियाणा में गोत्र सुने।
रमे हाँ रमेश डूडी रहना वो जैसे कि
डूडी गोत्र हाँ।
वो गोत्र होती है जाटों में।
डूडी डूडी जाटों की गोत्र होती है।
अच्छा तो आप राजस्थान से आए हैं लोग। रविदास जयंती आज मनाई जा रही है, क्या कहोगे इस मौके पर?
देखिए ये तो अच्छी पहल है, अच्छा सामाजिक कार्यक्रम है, चल रहा है।
पढ़ा है रविदास को कभी?
पढ़ा तो है ही सर,
कितना पढ़ा है?
वैसे थोड़ा ही पढ़ा है रविदास जी के बारे में तो।
रविदास ने कहा था कि ऐसा चाहूँ राज में मिले सबन को अन्न, छोट बड़ो सब सम बसे रैदास रहे प्रसन्न। समानता की बात रविदास ने कही।
देखिए उन्होंने हमेशा समानता की बात की और उन्होंने यही संदेश दिया है कि सब समान है, जाति धर्म अलग जगह है, मानव इंसानियत के नाते सभी धर्मों को उन्होंने बराबर महत्व दिया है और उसी उन्हीं की राह पे चले तो अच्छा बेहतर है होगा।
राजस्थान से आप लोग आए हैं, राजस्थान में जैसे बीकानेर का आपने नाम लिया तो बीकानेर तो जाट बाहुल बेल्ट है। धर्मेंद्र भी कभी सांसद रहे वहाँ से। हाँ बीजेपी
बीजेपी
रमेश अडूडी भी रहे। तो आपको लगता है कि किस वहाँ का जो अब, अब तो बीजेपी की सरकार आ गई है वहाँ पे तो ऐसे में वहाँ पर जो कमेरा जातियाँ हैं उनका जो वजूद है उनकी जो मांगे हैं उनको कैसे बचाया जाएगा?
देखिए सर, बीकानेर की जो लोकसभा सीट है वो तो आरक्षित है, उसकी इसकी वजह
आरक्षित तो अभी अब तो वो अर्जुन राम मेघवाल वहाँ से जीत कर आ रहे हैं, शिक्षा मिनिस्टर है अभी।
हाँ वो
नहीं वो law law minister law minister.
Law minister है अर्जुन राम जी। अर्जुन राम जी जब इलेक्शन होते हैं तब तो यही बात करते हैं कि किसान कमेरे वर्ग का ध्यान रखेंगे। बाद में ये वर्तमान में जो राजनीति होती है ये कहते कुछ है और करते कुछ है, अलग है। इनकी मुंह का कहना अलग होता है, काम करना अलग होता है। अब इलेक्शन है आगे तो मैं तो यही कहना चाहूँगा कि आप अगर जो किसान कमेरे वर्ग का ध्यान में रख कर ही करोगे तो ये सरकार आ, बन पाएगी, वरना नहीं पाएगी।
मोदी जी तो कहते हैं सबका साथ सबका विकास।
सबका साथ सबका विकास नहीं हो रहा है। कहने और करने में बहुत फर्क है, अंतर है। कहने और करने में फर्क है।
राहुल गांधी भारत जोड़ो न्याय यात्रा निकाल रहे हैं।
देखिए उनकी वो शिक्षित है, उनकी अच्छी पहल है, वो जो कर रहे हैं वो अच्छा है। राहुल
राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा में पांच न्याय हैं, किसान न्याय, श्रमिक न्याय, भागीदारी न्याय, नारी न्याय, युवा न्याय। किसान न्याय को उन्होंने सर्वोपरि रखा है।
किसान ने, राहुल गांधी जी ने और कांग्रेस पार्टी ने सर्वोपरि रखा है और ये हमेशा इन्होंने कभी किसानों के साथ जिस प्रकार वर्तमान सरकार करी है इस प्रकार कुठाराघात नहीं की। इन्होंने हमेशा किसान कमेरे वर्ग का ध्यान रखा। और राहुल गांधी जी शिक्षित व्यक्ति है, इनका वर्तमान में जो प्रेस के लोग हैं और जो विपक्ष के जो जो राजनेता हैं, उनको बदनाम करने की ये कोशिश करें। बाकी राहुल गांधी जी, महात्मा गांधी जी की जो उनकी पद यात्रा पे चल रहे हैं, उन्होंने भी भारत जोड़ो की यात्रा की थी, उन्हीं के पद चिन्हों पे ये जो कर रहे हैं, ये मुझे अच्छी पहल लगी इनकी।
राहुल गांधी ने कहा है कि अगर हमारी सरकार 2024 में बनती है तो हम एमएसपी पे, मिनिमम सपोर्ट प्राइस पर लिखित रूप में गारंटी देंगे। लगता है आपको कि उनकी बात पर विश्वास किया जाए?
बिल्कुल, वो जो कहते हैं वो करते हैं, वो जबान के धनी हैं।
आप कह रहे हो जवान के धनी हैं, आप जैसे यूथ को जो राहुल गांधी हैं, लगता है कि आपको आप क्या संदेशा दोगे कि राहुल गांधी ने जो पांच न्याय की मांग की है, आ, किसान न्याय और युवा न्याय, भागीदारी न्याय, श्रमिक न्याय, महिला न्याय, इन पांच न्यायों को, ये पांच न्याय जायज हैं उनके?
बिल्कुल, राहुल गांधी जी जो कह रहे हैं वो सही है।
आपको लगता है कि देश के युवा को उसके साथ जुड़ना चाहिए?
बिल्कुल, मैं तो यही कहना चाहूँगा मीडिया के माध्यम से कि वो शिक्षित है और वर्तमान में जो सरकार है बीजेपी की, ये न तो युवाओं के लिए कोई रोजगार के, देखिए हरियाणा में पिछले दस सालों से बीजेपी की गवर्नमेंट सबसे ज़्यादा बेरोजगारी की दर यहाँ है हरियाणा में। न तो ये रोजगार के लिए कुछ कर रहे हैं, न किसान कमेरे वर्ग के, ये कुछ नहीं, ये सिर्फ अपने खुद के लिए ही कर रहे हैं और इनको जनता से कोई मत।
मोदी जी ने कहा था कि 2022 तक किसानों की आय हम दोगुना कर देंगे, हुई?
देखिए हुई नहीं है, हमने तो देखी नहीं। मैं भी किसान परिवार से ही बिलोंग करता हूँ, बल्कि किसान के जो खर्चे हैं वो बढ़े हैं और आय कम हुई है।
इकतीस किसान रोज आत्महत्या कर रहा है। एमएसपी पर हम बात करें तो एमएसपी का अगर लागू भी सरकार कर दे तो इक्कीस हज़ार करोड़ रुपए का बजट बनेगा। टोटल बजट का आधे से भी आधा परसेंट से भी कम है, फिर भी नहीं कर रही सरकार।
नहीं कर रहे हैं उनको तो किसानों की तरफ तो वो बिल्कुल भी वो, वो तो उनको इनको दरकिनार ही कर रहे हैं किसान जवान, और वो तो सीधा यही कर रहे हैं कि जो उद्योगपति हैं उनकी तरफ ज़्यादा।
राहुल गांधी कह रहे हैं कि उद्योगपतियों का चौदह लाख हजार करोड़, चौदह लाख, चौदह हजार करोड़ रुपए पैसा माफ कर दिया, किसानों के लिए एमएसपी के लिए पैसा नहीं है।
बिल्कुल वो सही कह रहे हैं, उन जो राहुल गांधी जी कह रहे हैं उनके उनके पास उन्होंने प्रेस को तथ्य भी दिए हैं, वो फैक्ट के साथ बात करते हैं, वो ऐसे हवा हवाई में, में नहीं बात कर रहे हैं। राहुल गांधी जी बिल्कुल सच कह रहे हैं।
चलिए, तो ये बीकानेर राजस्थान से लोग आए थे। मैंने राहुल गांधी की bharatjodonyayyatra के तहत इनसे बात की, कई सवाल भी किए। हालांकि बात हमारी कहीं और से शुरू हुई थी, लेकिन बाद में मुझे लगा ये कुछ जागरूक युवा हैं और इनके पास में कुछ तथ्य हैं, तो मुझे लगा कि इनसे बातचीत, बातचीत जो है वो तथ्यों के आधार पर की जानी चाहिए और उन्होंने सही, सटीक और सही जवाब दिए। इनका कहना है कि राहुल गांधी की जो bharatjodonyayyatra है और उसमें जो पांच न्यायों में एक न्याय है किसान न्याय, उस पर जो MSP maximum minimum support price है, उस पर जो किसान अडिग हैं उसके लिए उन्होंने सपोर्ट किया और कहीं ना कहीं वो बात कहने की, बताने की कोशिश की कि राहुल गांधी एक पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, उनका देश को सम्मान करना चाहिए, उनकी बात को मानना चाहिए। हालांकि बात हमने छोटू राम और अंबेडकर से शुरू की थी, लेकिन रुकी यहाँ आकर के किसानों पर, क्योंकि किसान देश का अन्नदाता है और अन्नदाता जो है वो कहीं ना कहीं रात के अंधेरे में जब फसल उगाता है तो वो ये भी सोचता है कि इस फसल को जो मैं उगा रहा हूँ इसको मेरे ही बच्चे नहीं खाएंगे। जो दिल्ली के बड़ी बड़ी कोठियों में लोग बैठे हैं जिनको फसल की एबीसीडी का पता नहीं है, उनके लिए भी वो अन्न उगाता है। और अन्न दाता की अगर इस तरीके से पुलिस की गोलियों से मौत कर दी जाए, उनको शहीद कर दिया जाए, तो कहीं ना कहीं वो गलत तो है। धन्यवाद।